आज मैं आपको मेथी के थेपले बनाना चिखाऊंगी इसके लिए एक कप पाटा, एक कप बारिक कटी मेथी, एक कप दही, अद्रक मिर्च का पेस्ट, एक टेबल इस्पून तेल, अजवाइन, हींग, नमक, हल्दी, सोप, बारिक कट पिसी हुई मिर्च लेंगे, आटे में मेथी डाल देंगे, अद्रक मिर्च का पेस्ट डाल देंगे, सभी मसालों को भी डाल मिला देंगे, तेल भी मिला देंगे, धही की साहता से इसे गूथ लेंगे, अगर थेपले पांसात दिन रखने हैं, तो केवल धहीं से याटा गूथेंगे, पानी को नहीं मिलाना है, लेकिन अगर साथ-साथ ही खाना है, तो थोड़ा सा पानी भी मिला सकते हैं, आटे को अच्छी तरह से गूथ कर, उस पर तेल लगा कर ढखकर रख देंगे, दस मिन्ट के लिए हमें आटे को रैष्ट देना है, दस मिन्ट हो गए हैं, आटा हमारा रेडी है, सबसे पहले तवे को गरम होने के लिए रख देंगे, डो में से एक रोल बनाएंगे, आटे का रोल बनाकर, उसे थोड़ा सा फ्लैट करके, रोटी की तरह बेल लेंगे, पर ध्यान रहे, थेपले हमारे पतले बेलने चाहिए, हम जितना पतला बेल सकते हैं, इसे बेल लेंगे, थेपले हमारा बेल चुका है, तवे को गरीज करेंगे, और थेपले को इस पर डाल देंगे, उपर से थोड़ा सा ड्राई होना शुरू हो जाएगा, सफेधी सी आ जाएगी, इसका मतलब ये पीछे से सिक्स चुका है, और इसको प्लटना है, और उसे तेल लगाएंगे, प्लट देंगे, फिर दूसरे साइड भी तेल लगा देंगे, और पोनी की हेल्प से इसे दबा दबा कर सेकेंगे, थेपला हमारा तयार हो गया है, कुरकुरा थेपला, हम इसे किसी अचार से, मिर्च के अचार से, आम के अचार से खा सकते हैं, बनाईए, और अपने कमेंट्स जरूर लिखिए, थेंक्यू,